लग रहा है कि भाई बिहार चलो का नारा वास्तव में सच होगा। बिहार राज्य जैसा आपको पता है भूखमरी, बेरोजगारी का एक पर्याय बन के रह गया है। उनको बड़ी कंपनी में नौकरी के लिए भी पलायन, तो कई प्रकार का पलायन से बिहार घिरा हुआ है। यदि आप बिहार जाएंगे तो बिहार में रोजगार कहाँ पाएंगे? वही लोग बने रहेंगे। यदि परिवर्तन नहीं होगा तो लोगों का परिवर्तन नहीं होगा तो सोच का परिवर्तन नहीं होगा। अब नया बिहार बनाना ही होगा, तो नया बिहार बनाने के लिए नए लोग, नई सोच लानी ही पड़ेगी।
सिर्फ सफेद कुर्ता से काम नहीं चलेगा।
बिल्कुल नहीं, सफेद से काम नहीं चलेगा। अब आपको कोट टाई जींस वाले भी लोग लाने पड़ेंगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities, मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। बिहार में अब जोर शोर से पलायन के ऊपर चर्चा हो रही है कि जो लोग बिहार छोड़ करके बाहर चले गए हैं, चाहे पढ़ने के लिए या फिर कमाने के लिए, उन्हें अब बिहार बुलाने के ऊपर चर्चा हो रही है। हर नेता अब रोजगार पलायन के ऊपर बात करते दिख रहे हैं। मेरे साथ एम्बिशन लॉ इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर आलोक कुमार रंजन हैं। आलोक सर दिल्ली में रहते हैं, दिल्ली में ही हर एक फील्ड के अलग अलग लोग से मिलते रहते हैं। बिहार के जो दिल्ली में बड़े बड़े लोग हैं, चाहे उद्योगपति हैं या फिर ब्यूरोक्रेट्स हैं, उनसे भी मुलाकात होते रहती है। आलोक सर से बात करेंगे कि आज के समय में बिहार को लेकर के दिल्ली में लोग क्या सोच रहे हैं, जब इनके पास स्टूडेंट्स पढ़ने आते हैं तो वो बिहार को लेकर के क्या बोलते हैं, और जहाँ पे इनकी जिन भी लोगों से मुलाकात होती है वहाँ पे बिहार को लेकर चर्चा क्या होती है। आलोक सर, बिहार में अब पलायन के ऊपर चर्चा शुरू हो गई है। नेता भी ये चीज़ अब बोल रहे हैं कि अब आपका बेटा बाहर नहीं जाएगा, कमाने नहीं जाएगा, पढ़ने नहीं जाएगा, अब उसको सब कुछ बिहार में ही मिलेगा। सच में अब बिहार में कुछ परिवर्तन दिख रहा है?
नहीं, लग तो रहा है कि ऐसा कुछ होगा। बहुत सारे नेता और बहुत सारे युवा नेता और बहुत सारी पार्टियां, सभी लोग आजकल ये बात करने लगे हैं और ये बड़ा अच्छा संवाद है।
जी।
लग रहा है कि भाई बिहार चलो का नारा वास्तव में सच होगा। लेकिन ये देखिए, ये जितनी बड़ी योजना है, जितनी बड़ी प्लानिंग है, इसके लिए बहुत कुछ चाहिए। एक पॉलिटिकल विजन चाहिए, एक पॉलिटिकल विजडम चाहिए, जिसकी कहीं ना कहीं बिहार राज्य में कमी रही है। और बिहार राज्य जैसा आपको पता है भूखमरी, बेरोजगारी का एक पर्याय बन के रह गया है। और जो बात आप पलायन की कर रहे हैं ना सौरभ जी, आप यदि ध्यान से देखें तो बच्चों का पलायन अच्छी शिक्षा के लिए, बीमारियों का पलायन अच्छी चिकित्सा के लिए, ना मजदूरों का पलायन कुछ रुपए कमाने के लिए, और जो पढ़े लिखे लोग हैं उनको बड़ी कंपनी में नौकरी के लिए भी पलायन, तो कई प्रकार का पलायन से बिहार घिरा हुआ है।
जी जी। जी।
तो बिहार में आमूल चूल परिवर्तन की ज़रूरत है। इतनी जल्दी पलायन नहीं रुक सकता है। आपको वहाँ अच्छी शिक्षा संस्था, अच्छे रोजगार के अवसर, चिकित्सा की व्यवस्था, फैक्ट्रियों की व्यवस्था, और कृषि में भी देखिए, बिहार तो एक कृषि प्रधान राज्य है, लेकिन वहाँ जो कृषि की दुर्गति है, आज आप देखिए बाढ़ कितने आ रहे हैं, सुखाड़ कितना हो रहा है।
जी।
तो कृषि जब होगा ही नहीं तो जो कृषि प्रधान राज्य है वो तो हमेशा जैसे आज बिहार भारत के पिछली श्रेणी में आता है वैसा ही बना रहेगा।
लेकिन आलोक सर, आप तो दिल्ली के मुखर्जी नगर में, जहाँ पे स्टूडेंट का एक हब है, यूपीएससी की तैयारी करने आते हैं, एसएससी की तैयारी करने आते हैं, लॉ की तैयारी करने आते हैं, आप लॉ का पढ़ाई पढ़ाते हैं, तो क्या आज के समय में जो भी लोग बिहार से यहाँ पढ़ने आते हैं या किसी भी पेशे में आते हैं, तो उनका बिहार को लेकर के माइंडसेट बदल रहा है, वो बिहार जाना चाहते हैं?
नहीं देखिए, बिहार के प्रति तो लोगों में भाव है, प्रेम है, बट बिहार जाएंगे किस कारण से? यदि आप बिहार जाएंगे तो बिहार में रोजगार कहाँ पाएंगे, बिहार में कैसी अच्छी चिकित्सा शिक्षा पाएंगे, कैसे अच्छी चिकित्सा पाएंगे, कैसे रोजगार पाएंगे? कितने लोग हैं, कितने बिहार में ऐसे ऑर्गेनाइजेशन हैं जो एमबीए वाले को हायर कर लेंगे, जो आईआईटी वाले को हायर कर लेंगे, जो डॉक्टर्स को हायर कर लेंगे।
जी।
कहाँ इतने संसाधन, कहाँ इतने रोजगार का अवसर आप पैदा करेंगे? जैसा मैंने सौरभ जी आपको पहले भी कहा कि बिहार नीड्स ए पॉलिटिकल, यहाँ एक राजनीतिक सोच चाहिए, एक राजनीतिक विचार चाहिए, एक आमूल चूल परिवर्तन। बिहार के लोग ही, बिहार के लोग ही इस परिवर्तन को ला सकते हैं, जिसका संवाद शुरू हो गया। ये बड़ी अच्छी बात है। सभी लोग आजकल के जो भी युवा नेता हैं,
देखिए, अब तो prashant kishor चर्चा कर रहे हैं, बिहार में वो चर्चा का विषय बने हुए हैं।
नहीं बिल्कुल देखिए prashant kishor ही क्यों, बहुत सारे ऐसे युवा लोग हैं, एक आईपीएस अधिकारी भी हैं विकास वैभव, वो भी इसकी चर्चा कर रहे हैं।
जी।
भाई उन्होंने भी एलआईबी करके एक चलाया हुआ है। prashant kishor जी जनसुराज करके इतना अच्छा काम कर रहे हैं ना। tejashwi yadav यहाँ के युवा नेता हैं, वो भी कर रहे हैं, और जदयू भी कह रही है हम भी कर रहे हैं, कांग्रेस भी कह रही है, बीजेपी भी कह रही है, कर तो सब लोग रहे हैं, लेकिन उसको धरातल पे कैसे लाएंगे, ये एक बहुत बड़ी समस्या।
जी।
उसके लिए उन लोगों को अपने विचार में, अपने व्यवहार में, अपने दिशा में, अपने दशा में परिवर्तन करना पड़ेगा। एक पॉलिटिकल विजन वाला, पॉलिटिकल विजडम वाला व्यक्ति उनको लाना पड़ेगा। वैसा एक संवाद शुरू करना पड़ेगा जिसमें युवा लोगों की बहुत जो है जरूरत है, और युवा लोगों को उनको पूछना पड़ेगा। वही ओल्ड पीपल, वही लोग बने रहेंगे। यदि परिवर्तन नहीं होगा तो लोगों का परिवर्तन नहीं होगा, तो सोच का परिवर्तन नहीं होगा, और सोच का परिवर्तन नहीं होगा तो धरातल पे परिवर्तन आपको नहीं दिखेगा।
आप तो दिल्ली में भी बड़े-बड़े अलग-अलग बड़े-बड़े नाम के साथ बैठते हैं, तो वो लोग बिहार को लेकर के क्या अ, सोचते हैं या क्या बताते हैं कि कैसे बिहार बदलेगा, बिहार में क्या करना चाहिए तो बिहार भी हरियाणा और पंजाब जैसा बन जाएगा, तमिलनाडु कर्नाटका जैसा बन जाएगा।
जी
तो लोगों के पास क्या बिहार को बदलने का कुछ विज़न दिखता है आपको?
नहीं, बिल्कुल दिखता है, लेकिन देखिए लोगों के पास विजन तो है, लेकिन उस विजन को वास्तविकता में लाने के लिए बहुत संसाधन चाहिए।
जी।
जैसे मैं एक साधारण शिक्षक ही हूं, लेकिन मैं चाहता हूं बिहार में एक ऐसा बेहतरीन विश्वविद्यालय बने जो विश्व स्तर का हो, लेकिन उसके लिए आप पैसे कहां से लाएंगे, आप किसके पास जाएंगे? नो, सरकार के पास जाएंगे। सरकार में वो विजन होना चाहिए, वो विजडम होना चाहिए, सरकार को आगे आना पड़ेगा, सरकार को ऐसे लोगों को शामिल करना पड़ेगा। देखिए, जब भी इस तरह की बड़ी शुरुआत होगी तो उसमें सरकार का सहयोग, हाँ, उसमें सरकार का सहयोग, एक मूवमेंट सा चलाना पड़ेगा।
और लोगों को फ्री हैंड देना पड़ेगा।
चलो बिहार वापस चलें, सबको बुलाना पड़ेगा। हमारे यहाँ एक से एक उद्योगपति बने, अनिल अग्रवाल, नो, किंग महेंद्र, बहुत सारे लोग हैं, संप्रदा सिंह, बहुत सारे लोग हैं जो ऐसा अद्भुत कार्य कर रहे हैं विश्व पटल पर, लेकिन बिहार में उनका योगदान कैसे संभव हो पाएगा, उसके लिए सरकार को, आपने सुना होगा अभी भी कि बिहार सरकार ने 40-50 हजार करोड़ का इन्वेस्टमेंट सिक्योर किया, लेकिन वो कैसे फलीभूत होगा, कैसे उसको क्रियान्वित करेंगे आप बिहार में, ये एक बहुत बड़ी समस्या है।
कोई लोग तो ये कहते जी।
मैं बार-बार कह रहा हूं, लोगों का और सरकार का समन्वय इसमें बड़ा आवश्यक है। प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप होना ही चाहिए, सरकार को लोगों को शामिल करना ही पड़ेगा। और ऐसे जो टैलेंट हमारे देश के फैले हुए हैं, हमारे बिहार के लोग, आप देखें कश्मीर से कन्याकुमारी तक और गिर से लेकर के अरुणाचल तक फैले हुए हैं, लेकिन क्या सरकार उनको बुलाएगी, उनको सम्मानित करेगी, उनको अपने कार्यक्रम में शामिल करेगी, एक बहुत बड़ा प्रश्न है।
जी।
और मैं ये राजनीतिक पार्टियों से भी कहूंगा कि वो इस तरह के लोगों को लाएं, शामिल करें, ताकि विजन बदले।
जी।
वही पुराने वस्त्र पहन करके और पुरानी सोच रख करके आप बिहार को नहीं बदल पाएंगे। अब नया बिहार बनाना ही होगा, तो नया बिहार बनाने के लिए नए लोग, नई सोच लानी ही पड़ेगी।
अब सिर्फ सफ़ेद कुर्ता से काम नहीं चलेगा।
बिल्कुल नहीं, सफेद से काम नहीं चलेगा। अब आपको कोट टाई जींस वाले भी लोग लाने पड़ेंगे, लेकिन हमारे अंदर उन लोगों को चुनना पड़ेगा जिनमें बिहार के प्रति प्रेम है, बिहार के प्रति भाव है और वो वास्तव में चाहते हैं।
जी। और जो अलग अलग फील्ड में अलग अलग पेशे में कुछ पंद्रह साल बीस साल से वो काम कर रहे हो।
बिल्कुल, आपको जैसे देखिए लॉ की बात आपने जैसे कही, लॉ यूनिवर्सिटी बनाना हो, हम लोगों को भी उसमें बुलाया जाए, हम लोगों की भी उसमें सहभागिता हो, हम भी उत्साहपूर्वक।
जी। देखिए आपको बुलाया ही नहीं जाएगा।
नहीं, यही तो समस्या, यही तो मैं आह्वान कर रहा हूं हर राजनीतिक पार्टी से, सरकार से, वहां के लोगों से, आपके चैनल के माध्यम।
हम्म।
सौरभ जी, आपका प्रश्न बहुत प्रासंगिक है और मुझे लगता है कि ये आज की जरूरत है। आपको हर तरह के लोगों को शामिल करना ही पड़ेगा, हर तरह के लोगों को लाना ही पड़ेगा, शिक्षाविद से लेकर के टेक्नोक्रेट से लेकर के एमबीए वाले को, सबको जोड़ना पड़ेगा। बिहार में प्रतिभा की कमी नहीं है।
बिहार में एक सोच है आलोक सर, आपने कहा कि बुलाइए, हम सरकार में या लोगों को मदद करेंगे, लोग को दिमाग में हो जाएगा कि वो आलोक सर को कुछ चाहिए इसलिए आना चाह रहे हैं।
नहीं, बिल्कुल नहीं चाहिए। मैं ऐसे बहुत सारे लोग से अभी आपके इंटरव्यू के पहले मैं अपने एक मित्र से बॉम्बे बात कर रहा था और उनसे मैं यही कह रहा था कि आप साहब एक योजना बनाओ जिसके तहत हम लोग बिहार में एक विश्वविद्यालय खोलेंगे, और उनको मैंने स्पष्ट किया कि मेरी उसमें कोई वित्तीय भूमिका नहीं होगी और मैं कोई वित्तीय लाभ नहीं लूंगा, और ये मैं बिल्कुल खुल के कहना चाहता हूं। तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो बिल्कुल किसी हित के, किसी लाभ के काम करना चाहते हैं, बस उनको जोड़ने की जरूरत है, बहुत जरूरत है जोड़ने की।
जी, जोड़ने की जरूरत है। बिहार चलो का नारा देना होगा,
बिहार चलो का नारा देना पड़ेगा, मैंने तो दे दिया है, चलो वापस बिहार चलो।
बिहार चलो।